आज प्रभु यीशु ख्रिस्त अपने उन सभी शिष्यों को वापस पाते हैं जिन्हें उन्होंने मिशन कार्यों के लिए भेजा था। Atmadarshan tv के माध्यम से हम आज आपके सामने प्रभु के वचनों पर मनन चिंतन के लिए लाए हैं मार्कुस रचित सुसमाचार अध्याय 6 पद संख्याएं 30 से 34 तक। वे पुनः लौटकर प्रभु के पास आते हैं और खुशी खुशी बताते हैं कि उन लोगों ने क्या क्या किया है। वे बताते हैं कि किस प्रकार उन्होंने लोगों के लिए प्रार्थनाएं की, उनकी सेवा की, उनकी मदद की। जो प्रभु यीशु चाहते थे वही उन्होंने किया। परंतु इसके साथ ही प्रभु ने देखा कि वे हमेशा भीड़ से घिरे रह रहे थे। लोग उनके चमत्कारों, उनके कार्यों को देखकर उनका अधिक पीछा करती थी और बहुत बड़ा जनसमूह हमेशा उनके आगे पीछे रहता था। यह देखकर कि प्रभु यीशु को प्रार्थना के लिए समय तक नहीं मिल पा रहा था, वह अपने शिष्यों से कहते हैं, आओ और मेरे साथ अकेले चलो। वे उन्हें एकांत में ले जाकर उनके साथ प्रार्थना करना चाहते थे। वे इतने व्यस्त हो जाते थे कि उन्हें भोजन करने तक की फुर्सत नहीं रहती थी। और जब वे नाव पर चढ़कर अपने शिष्यों के साथ जाते हैं, तब देखते हैं कि उनके पीछे बहुत बड़ा जनसमूह उन्हें देखते हुए उनकी ओर देखने लगा। यह देखकर प्रभु यीशु ख्रिस्त को उन पर दया आई और उन्हें लगा कि यह सब उन भेड़ों की तरह है जिनका कोई चरवाहा नहीं, और इसीलिए वे रुक जाते हैं और तब उन्हें शिक्षा देते हैं। प्रभु यीशु ख्रिस्त के इन वचनों में सबसे महत्वपूर्ण बात जो आज हमारे मनन चिंतन के लिए है वह है, किस प्रकार मैं अपने लोगों की सेवा करता हूँ। क्या मैं लोगों की ज़रूरतों को पहचान पाता हूँ? जिस प्रकार प्रभु यीशु ख्रिस्त उनकी वचनों की भूख को पहचानते हैं और रुक जाते हैं, क्या मैं लोगों के वचनों की भूख को समाप्त कर पाता हूँ? क्या उनकी संतुष्टि के लिए मैं कुछ कर पाता हूँ?
प्रभु के कार्य, प्रभु के वचन यही है कि हम सदैव लोगों की सेवा करें, चाहे शिक्षा के द्वारा, चाहे लोगों को आत्मनिर्भर करते हुए, या फिर लोगों को अस्पतालों में सेवाएं देते हुए। हर प्रकार के कार्य जो हम करते हैं उन सभी के द्वारा हम प्रभु के कार्यों को करते हैं, और वह कार्य है प्रभु के प्रेम को फैलाना। यदि आप और मैं प्रभु के इन शब्दों में विश्वास करते हैं तब अवश्य ही हम प्रभु की उन बातों को भी मानेंगे जो प्रभु आज हमसे इन वाक्यों के द्वारा, इन वचनों के द्वारा कह रहे हैं। यह कि क्या हम इन लोगों को उन भेड़ों की तरह देख पाते हैं जिनका कोई चरवाहा नहीं, जिन्हें कोई सच्ची राह दिखाने वाला नहीं, जिन्हें कोई अच्छे से पालन पोषण करने वाला नहीं? यदि हाँ, तो आज से हमारा यह कर्तव्य बनता है कि हम प्रभु के इन वचनों को मानें, उनमें विश्वास करें और उन सभी लोगों के लिए, उन ज़रूरतमंदों के लिए प्रभु के उन कार्यों को करें जो कार्य प्रभु ने किए हैं। लोगों को पढ़ाना, उनकी सेवा करना, उनकी सेवा करते हुए यदि जो लोग बीमार हैं उनकी मदद करना, वे लोग जिनको हमारी प्रार्थनाओं की आवश्यकता है उनके लिए प्रार्थना करना, यही सर्वोपरि कार्य है। आइए तो जब हम प्रभु के इन वचनों में विश्वास कर रहे हैं, हम अपने हृदय को परिवर्तित करें, उन लोगों के प्रति स्नेह प्रेम की भावना रखें, ताकि जीवन में न केवल हम बल्कि इस संसार में समस्त लोग प्रभु के उस प्रेम को अनुभव कर सकें जिस प्रेम के लिए प्रभु ने स्वयं को क्रूस पर अर्पित कर दिया। जय यीशु की।